हलो दोस्तों, वेलकम टो विद्यान पाठशाला, मेक लर्निंग स्मार्ट एंड इजी गाइज, आज से हम क्लास नाइन सोसल साइंस जियोग्रफी स्टार्ट करने वाले हैं, जो है कंटेम्पूररी इंडिया वन दोस्तों, आप सभी को पता है कि हम क्लास 8 जियोग्रफी भी कवर कर रहे हैं, उसी के साथ साथ पैरलान, साइमेनटेनसली हम क्लास 9 जियोग्रफी भी पढ़ेंगे मैं हूँ गीता नायक और मैं आप सभी का जियोग्रफी टीचर यह हैं हमारा orientation class, मतलब इस वीडियो में हम discuss करने वाले हैं कि class 9 geography में हम कौनसा कौनसा chapters पढ़ने वाले हैं और उस chapters का नाम क्या है next video से हम class 9 social science geography का chapter wise पढ़ाई स्टार्ट करने वाले हैं और इसी के साथ ही आपको class 8 का सारा video सारा lecture भी मिलेगा हमारे इस चैनल में guys और एक चीज बताना चाहती हूं कि यह हमारा new educational youtube channel है जहां पे आप सभी को class 6 से लेके 12 तक ncrt के सारे subjects मिलेंगे with good teacher तो please हमारे इस चैनल के साथ बने रहिएगा मेरे इस वीडियो के साथ तिल एंड तक बने रहिएगा तो हम देखते हैं कि हम class 9 social science geography में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं इन upcoming videos तो guys हमारा content क्या है first chapter है हमारा India size and location basically हम class 9 में सब कुछ इंडिया के perspective में पढ़ेंगे पहले भी मैंने बोला था guys कि जब हम class 8 के पढ़ाई start कर रहे थे resource पढ़ा रहे थी तो वहाँ पर मैंने बोला था कि हम resource को इंडिया के perspective में deal करेंगे लेकिन resource भी आएगा next class में लेकिन यहां पर हम इंडिया का सारा basic पढ़ेंगे इंडिया के अलावा और कुछ नहीं है यहां पर हम इंडिया का size location पढ़ेंगे chapter 1 में chapter 2 में पढ़ेंगे physical features of India मतलब हम यहां पर जो हमारा relief है इंडिया का mountain, plateau, plane, depression यह जो भी है physical features, different different land forms यह सभी कुछ हम अपने chapter 2 में पढ़ेंगे जो है हमारा physical features of India फिर हम पढ़ेंगे chapter 3 जिसमें हम पढ़ेंगे drainage systems of India इंडिया में कितने type का नदी पाया जाता है, उनका source का क्या है, उनका destination मतलब वो कहां पर जाके meet कर रहे हैं हमारा chapter 4, that is climate, इंडिया का climate किस type का है, फिर उनकाईप है, उसमें features क्या क्या है, यह सब कुछ हम chapter 4 में discuss करेंगे फिर हम पढ़ने वाले हैं chapter 5, that is natural vegetation and wildlife, chapter 6 में हम पढ़ेंगे population तो guys यह बहुत ही छोटा एक वीडियो है, जहांपे basically मैं यहांपे discuss करना चाह रही थी कि हम क्या-क्या पढ़ेंगे in upcoming videos in terms of class 9 geography that I only discuss here तो guys हमारे हर एक upcoming video के साथ जोड़े रहिएगा, हमारे इस channel को subscribe करिए, like करिए videos अगर productive लग रहा है, आपके learning journey में help कर रहा है, तो please share करिए comment करिए अगर कोई suggestion है या फिर आपको कुछ और जानना है, मेरे domain से, मेरे subject से मुझे जो जो आता है, मैं यहाँ पर सारा सब कुछ share करने वाली हूँ, तो आपको क्या चाहिए, वो आप comment कर सकते हैं, और आप चाहिए तो हमें facebook और telegram में join दी कर सकते हैं, तो guys आज के लिए यही तब, next video में class 8 और class 9 एक एक करके, आपको हमारे playlist में available मिलेगा, तो guys टार्टा बाइबाओं